लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्स kषूल मंगल करता अंतर यां में रिधे सिद्ध के ये है स्वामे मंगल करता अंतर यां में रिधे सिद्ध के ये है स्वामी प्रत्म पूज है पर्म देव है सब के मिटाएं कश्ट कलेश जी गडिश जी गडिश जानेश्वर है सत्य यही है है ये सनातन नेत यही है जानेश्वर है सत्य यही है है ये सनातन नेत यही है समय किसी मा श्री गडिश है अंत अरंभव मद यही है जी गडिश जी गडिश जी गडिश जी गडिश भक्ति की ये देते शक्ति भय बंधन से देते मुक्ति भक्ति की ये देते शक्ति भय बंधन से देते मुक्ति निराकार साकार यही है हर युग का आधार यही है जी देते शक्ति की ये देते शक्ति मैं आराधना करने वालों की शिरो मने भक्ति हुँ मैं आराधना करने वालों को भक्ति का स्वर प्रदान करने वाली पूजा हुआ स्वर्ग का ज्यान होने पर परशुराम ने शमायाचना की देव गुरू के आगरा पर उनके मित्र वामदेव नारत सहत स्वर्ग लोग पधारते हैं स्वर्ग के सदाबाहा नृत्य के मध्य गंधर्व क्रॉंच अपसरा रंभा की ओर आकरशित होकर अनायास ही वामदेव से टकरा जाते हैं अपने अपमान से क्रोधित होकर वामदेव क्रॉंच को श्राप देते हैं दुष्ट वाचाल गंधर्व क्रोच जा मैं तुझे अपनी तब शक्ती से शाप देता हूँ जा तु गंधर्व लोग और समस्त दिव लोकों से पतित होकर पित्वी लोग पर जाकर मूशक बंजा जा कर दो कर दो कर दो कर दो मैं मुशक बंद कर भी तुम जैसे रिशी मुन्यों को शांती से नहीं रहने दूंगा मैं तेरे इस चाप का भ्यानत प्रतिशोद दूंगा रिशी कर दो कर दो कि साधू का स्वभाव तो सज्जन का स्वभाव होता है कि सब का कल्याव कि दूसरे के दुख से साधू दुखी हो जाता है कि कि आज न जाने में किसकी लीला का निमित बन गया कि प्रॉंच गंधर्व को डंडित करने का मुझे बहुत दुख है देवराज आप दुखी न हो रिशिवत जो जैसा करेगा वो वैसा ही फल प्राप्त करेगा आप तो परम ज्यानी है देवरिशी भली भाती जानते हैं कि एक तपस्वी की कीर्थी तूसरों के कल्यान से ही बढ़ती है किसी प्राणी मात्र को शापित करके तपस्वी की तपस्या खंडित हो जाती है कि कितनी कठोर तपस्या के पश्चात परम देव श्री महाकणेश की क्रिपा से मुझे सदेह हर दिविलोक में जाने की सिध्धी प्राप्त हुई थे कितना उत्साहित था मैं कि अपने बच्पन के मित्र प्रेंसपती से भेंठ होगी किन्तु इस शाप के कारण मेरे उत्साह का सर्व नाश हो गया है देवरिशी ना रायन ना रायन रिशिवर्ट आपकी तपसित्धी और आपका उत्साहा पूर्व्रत इस्थर रहेगा यदि आप क्रौंच गंधर्व का अधिकार भी तो गुरू के पास ही सुरक्षित है कि तुम क्रौंच के उद्धार का उपाय बताकर इसके अपरादों को क्षामा भी कर सकते हूं आप सत्य कह रहे हैं मित्र मित्र ब्रहस्पति देवरिशी नारत क्रौंच गंधर्व का उद्धार परमदेव श्री महा गणेश के अव्तार एक दंत दयावंद गजानंद श्री गणेश ही कर सकते हूं कि नारायन नारायन मुझे एक शमा करें मित्र ब्रहस्पति आपके आग्रया और आदेश के पश्चाद भी मैं एक शण के लिए भी स्वर्ग लोग में नहीं रुकूंगा आज जो कुछ भी हुआ उससे मेरा मन दुखी है कि दुखी ना हो गुर्देव क्योंकि हर दुख का उप्चार परमदेव श्री महागणेश की आराधना से संब्भव है यह शिक्षा आपी ने मुझे दिए इस घटना के पस्चाद तो परमदेव श्री महागणेश का ही आश्रय है कर दो परमदेव तो इस्वादी स्थामा ता? बेटा श्रीकनीश क्या तुम्हें मोदक के अतरक्त और कुछ भी प्रिय नहीं माता तुम जो भी खिलाओगी वह सब कुछ मुझे प्रिया है परंतु मोदकों का स्वात तो कुछ और ही है किन्तु माता सत्य तो यह है कि आपके हाथों का स्पर्श पाकत वे और भी अधिक पादेश्ट हो जाते हैं तुम्हारी बुद्धी और चतुराई के सामने सारे ही इनुरुत्तर हो जाते हैं इसमें मेरा कुछ नहीं माता सब तुम्हारी कृपा का ही परिणाम है क्योंकि पुत्र तो माता का ही प्रतिरूम होता है माता के संसकारों से ही उसकी बुद्धी औ और विवेक का विकास होता है एक बात तो बताओ माता एक नहीं अनीक बात पूछो पुत्र माता क्या तुम बड़े भया कुमार कार्थिके को भी इसे प्रकार मोदक खिलाती थी श्री गणेश तुम्हारे बड़े भया कुमार कार्थिकेए को मेरे साथ अधिक समय तक रहने का अवसर ही नहीं मिला एसा क्यू माता कुमार को तो धर्म और ग्यान में विशेश रुजी है इसी कारण वो तुमारे पिता ही सी आजया लेकर अगस्त façon के साथ दक्षिन दिशा की ओर चला गया तो तुम कुमार भाईया को गुलाती क्यों नहीं। कुमार का कैलाश लोटना तुम्हारे पिता महादेव शिव की इच्छा के बिना संभव नहीं है। क्या पिता श्री भाईया कुमार के कैलाश लोटने के इच्छुप नहीं। नहीं पुत्र, स्वामी तो तुम्हारी इभादी कुमार से वे अनन्य प्रेम करती है, किन्तु वो कुमार के धर्म और ज्ञान के मार्ग में बाधा नहीं उत्पन्द करना चाहते हैं और कुमार भाईया की क्या इच्छा होती होगी? मा तापी ता किसने हे ज्ञाओं में आने की इच्छा, किस पुत्र को नहीं होती, पुत्रगाणिश किन्तु हर पुत्र को आकार प्राप्ट करने के पश्चार अपने भविष्य का निर्मान स्वेम करना पड़ता है पुत्र का भविष्य उच्वल हो यह शस्वी हो उसके कार्यों की सुगंध संपून वातावरन को सुगंधित कर दे यही तो हर मातापिता की अभिलाशा होती है इसी अभिलाशा के कारण कि मातापिता अपने हिर्दय के टुगड़े को अपने से दूर कर देती हुआ कि मैं तुमारी पीड़ा को समझता हूं माता तुम तनिक भी चिंता ना करो मैं शीक रही कुमार भाईय को केलाश लेकर आऊंगा हां माता परम सक्वार्ण बड़े भाईय कार्थिके इतने विशाल कैलाश में अकेले हैं इनके साथ खेलने वाला भी तो कोई होना चाहिए ना भाईय कार्थिके के संग खेलने का आकर्शन मुझे शीक्र अवतार धारन करने के लिए विवश कर देगा आप निशिंत रहे माता मैं शीक्री अवतार करूंगा क्या वो ये कुमार की स्मृत्यों में खो गई माता नहीं पुत्र तुम्हारी बातों से कुछ बीती बातों का समरण हो आया मेरे वचन पर विश्वास रखना माता मैं शीक्री कुमार भईया को केलाश लाकर तुम्हारी बीडा का अंत करूंगा मुझे तुम्हारी वचन ही नहीं कथन पर भी पूर्ण विश्वास है पुत्र कनेश कि इंद्रसभा के पश्चात से ही आप उद्विग्न है जो होना था सो हो गया अब अपनी उद्विग्नता को विराम देवराज कि इंद्रसभा में जो कुछ भी हुआ वो उचित नहीं हो कहने को तो हम स्वर्ग के सम्राठ हैं कि इस सत्य से भली भाती परिचित है कि स्वर्ग का सिंहासन तीखे काटों से भरा है तनिक भी असावधानी हमारे लिए भहेंकर सिध्ध हो सकती है परम देव श्री महा गणेश की क्रिपा पर विश्वास रखें स्वामी इसमें तो कोई संदेह नहीं कि उस दिन इंद्र सभा में संगीत कार गंधर्व क्रॉंच ने दुष्टता पून व्यवार किया था तुम गंधर्व को नहीं जानती देवी सची कहने को तो वे नृत्य और संगीत में व्यस्त रहते हैं किन्तु एक बार किसी से प्रतिशोद हो गया तो जीवन भर उस प्रतिशोद की दोर थामे रहते हैं आप निश्चिंत रहें स्वामी गंधर्व क्रॉंच की दुर्दशा देखनी के बार गंधर्व तो क्या गंधर्व राज चित्र रत्वी स्वर्ग की ओर आँख उठाने का दुस्साहस नहीं करेंगे किन्तो इस सारे घटना क्रम में दोशी है स्वर्ग अपसरा रंभा होता तो यह घटना घटती ही नहीं कि आपको रंभा को बुलाकर प्रतारित करना होगा उसने स्वर्ग की मर्यादा को भंग कर दिया है नहीं देवी सुची कि समुद्र मंधन से अफ्तरित अपसराएं अपनी इच्छा से स्वर्ग पधारी थी कि वे अपना जीवन परम स्वतंत्र और स्वच्छंद होकर जीती हैं उन पर हमारा कोई अंकुष नहीं तो अब आप इस चिंता का त्याग करें स्वामी कैसे त्याग करो देवी सची कि गंधर्मों के विशय में मैं तुमसे सहमत नहीं हो सकता कि तपस्वी वामदेव से शापित होकर गंधर्व क्रौन शांत नहीं बैठेगा इसका मुझे पूर्ण विश्वास है कि अमक्रिकी मे post Great ओ, जए, Xinvestह ओ, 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 व, ओ, आमक्रिक तपस्वे ओ, ओ, ख, ओ, आमक्र तभ, ओ, उ, न, मो मिवाय ñ, Sפ, ओ, ख, ओ, न, तॉ आमक्रिक, स्थुझभ आपफे ओम नमस्षिवाई कर देना कम नमस्षिवाई क्यों मार्चिवाई कर दो, पालनो का कर दो, औम नमस्षिवाई अु एंन सुन एख अरीग मैं है इसा अरीगा पर이지का लीडागा है अरीपल, औरीगा विशया थे टीडापी? एंन एग म eyelinerा है स्वामी, पक्रो, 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 इसे जिशिवर की कख्ष का सर्वानाश कर दिया है, इसे पक्रो, बहुत न पाए, स्वामी, अन्यता न हम रहेंगे न हमारा आश्रम, मैं सत्य और सदाचार की प्रतीक भक्ती हूँ, मैं सत्य व्रती और सदाचारी का आभुशन पूजा हूँ, मूशक बना शापित क्रोंच वामदेव को चेतावनी देता है, कार्तिके को माता पार्वती के पास लोटा लाने का श्री गणेश वचन देते हैं, मूशक बन चुके क्रॉंच के संबंध में इंद्र का संदेह सत्य होता है कार्थिके और महर्शी अगस्ति के दर्शन पाकर नारत प्रसंद हो जाते हैं स्वामी कुछ करें स्वामी दोर्ण ये क्रॉम्य क्रॉम्य अर्ण कि आपके सब्सक्राइब कि आपके लिए जोड़ेंगे इसे अमारी आश्रम की आपके आप सज्जन भी दुश्च हो जाए यह सरवथा अमुचुत है मुशक कहां गया चलो चलो उसे ढूंते हैं इस उत्पाती मुशक के उत्पात से मुक्ति के लिए हम अपने आराध्य भगवान शुशंकर के पास प्रत्यक्ष प्रारत्न के लिए जाएंगे वे अवश्च इसका कोई न कोई उपाय निकालेंगे कि आपका कथन सरवदा उचित है स्वामी इस दुश मुशक से हमें महादेवी मुक्ति प्रदान करवा सकते हैं तो विलम बना करें देवात्सला आये शिगर के लाश्य करेंगे करें कि अ स्वामी, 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 स्वा नारायन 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 पृत्वी लोग के इस पवित्र पावन पाराशर आश्रम है यह अनर्थ करने का दुसास किसने किया रिशिवर कुछ पूछे देवर्शी एक दुष्ट मूशक ने हमारा जीवन दुभर कर दिया है इतना उपद्रवी और विनाशकारी मूशक नहीं सुना था कि देवर्षी हमारी समय में नहीं आता है कि यह मुषक हमारे साथ चत्रुउआ व्यवार क्यों कर रहा है कि चिन्ट I'm तुन मेरी समझ में सभी कुछ आ रहा है रिशिवर कि ना राइन आ रायन। रिशीवर। इस विपत्ति से आपकी रक्षा इस संसार में केवल एक दंत दयावंत गौरी पुत्र श्री गनेश ही कर सकते हैं। श्री ःपनेश ना के मेरी बात पर संधे ना करें रिशीवरिं आप इस मुशक रूपी विपत्ति से मुपति पाने के लिए शीघ्री कहलाश जाए वहां जाकर आप भगवान शिव और माता पारवती से ये प्रार्थना करें कि वे श्री गणेश को इस मूशक उपद्रव से उद्धार के लिए प्रिरित करें ना रायन ना रायन कि धन्य हुआ देवर्शी धन्य हुआ आपका परामर्श पाकर देवद्सला अब बिलंब करना उचित नहीं है हमें कैलाश चलना चाहिए हूं आओ चलना ओम नमा शिवाय ओम नमा शिवाय पती परमेश्वराय नमो नमा ओम पिच्च देवाय नमा पुत्रगणेश तुम इस प्रकार नंदी की और क्यों देख रहे हो माता शेवकाणों के नायक नंदी महराज के आखों में अब तक हमारे प्रती बह समाया हुआ है यहां माता हमने कितनी बार इनकी बह को समाब्त कर इनसे मित्रता करने के इच्छुक हैं किन्तों यहां हमें देखते ही किफी ना किफी काम का आश्रे लेकर चले जाते हैं क्या पुत्र गणेश सत्य कह रहे हैं नंदीश्वर शिरी गणेश का कथन सत्य का प्रमान है माता किन्तों तुम पुत्र गणेश से वह भी क्यों हो श्री गणेश के हाथों खाई मार को हम कैसे भूल सकते हैं माता नंदी महराज तुम्हें पीटने वाला गणेश अब गजानन और एक दंत बन गया है यदि हम कैलाश पर रहकर तुमसे मित्रता नहीं करेंगे तो हमारे माता पिता हमें दोशी ठहराएंगे कितनी बार हमने माता के दिये हुए स्वादेश मोदक तुम्हें बेट करके मित्रता का प्रस्ताव किया किन्तो तुम्हारे बैका अंती नहीं होता नंदीश्वर अब बिती हुई बातों को भूला कर पुत्र गणेश के साथ मित्रता कर लो यदि तुम सब इनके मित्र ना बने तो इतने बड़े कैलाश पे इनका मन कैसे लगेगा यही तो हम भी कह रहे हैं सचे हिदय से हमारी मित्रता को स्विकार करो नंदी माराज एक दन दयावन अग्रपुजा के अधिकारी स्री गनेश की एक दन दयावन अग्रपुजा के अधिकारी स्री गनेश की एक दन दयावन अग्रपुजा के अधिकारी स्री गनेश की एक दन दयावन अग्रपुजा के अधिकारी स्री गनेश की एक दन दयावन अग्रपुजा क को नमाशिवाय, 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 को नमाशिवाय अधिन गुरुदेव की दक्षिन दिश्या के निवासियों यह अटल सत्य है कि कुमार कार्थी के ने कैलाश से यहां आकर दक्षिन प्रदेश की धार्मिक प्रजा को शिव धर्म में दिक्षित कर दिया है इतनी छोटी सी आयू में ब्रह्म ज्यानी कुमार कार्थी के ने भगवान शिव की क्रपा से धर्म और सदाचार का अद्भुत प्रचार किया है जन जनको शिव भक्ति के लिए प्रेरित किया तुम सबको मेरी जय जयकार के साथ इनकी भी जय जयकार करनी चाहिए सुप्रमन्यम् शनमुखम स्वामी कुमार कार्थी के की नारायल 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 शुप्रमन्यम् शनमुखम स्वामी कुमार कार्थी के की नारायल जण्य है आप श्री महागडेश की आज अनायास ही आप मुझे प्रह्गे के साथ महरश्री अगस्ती के दर्शनों का भी सौभाग्य प्रदान किया श्री महागणेश आप धन्य है अब इन्हें समीश से देखे विना इस नारत के चित को शांती नहीं मिलेगी नाराइन नाराइन जू प्रमंदम स्वामी कुमार कार्थी के खेख जू प्रमंदम स्वामी कुमार कार्थी के के ग्रुदेव शिव भक्तो एक सत्य तो यह है कि मैं इस प्रशränशा और जैजेकार की योगया नहीं हूँ मैंने जो कुछ भी किया है उसमें मेरा पुरुशात कम और पिताश्री भगवान शेव और गुरुवर महर्शी अगस्य की प्रेणा और आशिर्वात अधिक है कुमार जिस किसी को सफलता की चर्मोत कर्श पर पहुंचना हो उसे तुम्हारे सुभाव और व्यवहार से प्रेणा अवश्य प्राप्त करनी होगी तुम जैसा निरहंकारी शिश्य पाकर मैं धन्य हो गया आपका संग्रक्षन पाकर तो मैं धन्य हुआ हूं गुरुवर माटी के पुतले को आपने अपने धर्मग्यान सतकर्म और सदाचार से दिख्षित कर दिया है कुमार तुम्हारी समान मेरा हर शिश्य मेरी नाभी में स्थेर अमरित कुम्ह के समान है शिश्य को गुरु से और गुरु को शिश्य से अमरित मही प्रेणा प्राप्त होती है ना रायन ना रायन कि मेरे कथन पर आश्चयरि चकित नहुं शिशयों hee he has too यह उसी प्रकार सत्य है कि जिस प्रकार नदी बिना जलके वृक्ष बिना फलके और वाहन बिना गती के हो इसे सकता उसी प्रकार बिना शिशयों के गुरु कैसे हो सकता है शिश्यों को गुरू से और गुरू को शिश्यों से अम्रित मई प्रेणा प्राप्त होती है नारायन नारायन ओम नमस्षिवाय नमः ओम श्री महागड़ेशाय नमः देवर्शी नारत मैं अपने श्री शेल आश्रम में आपकी चरण रच पाकर धन्य हो गया नारायन नारायन धरने तो मैं हुआ हो रिशिवर आपके और इन शिप भक्तों के दर्शन करके अपनी जिग्यासा में ये नारत चौदे भुगनों में भक्त और भगवान की खोज में ही तो बठकता रहता है आपके वाख्य चातोर्य से मैं भली भादी परीचित्थू देवर्शी ना रायन, ना रायन, कुमार कार्तिके, आप दक्षिन आकर रिशिय अगस्त के साथ में शिप भक्ती के प्राचार पसार में इतना अधिक हो गये कि आपको कैलाष अपने माता-पिता और अपने भ्राता का ध्यान ही नहीं रहा ब्राता कौन ब्राता देवर्शी न्ला राइण ना रहेण हुमार मैं आपको आपके ब्राता का ज्यान कराने ही श्री शेल आश्रम में आया हूँ कि देवर्शी गूर आध्यात्म में पहलियों की भाशाही अत्य धिक प्रचलित हैं किन्तु तनिक बालक कार्थी के को देखिए अपने व्राथा का उलेख सुनकर कितने उद्विट न हो गये हैं ना रायन आश्चर रहे कुमार और अश्चर क्या पिता शिब माता पार्वती या परमदेव श्री महागडेश ने आपको आपके व्राथा के प्रकट होने का कोई संकेत नहीं दिया नहीं देवर्शी मुझे मुझे सा कोई भी संकेत प्राप नहीं हुआ ना रायन ना रायन कुमार कार्थिकी परमदेव श्री महागडेश ने शक्ति स्वरूपा माता पार्वती को दिये गए वचन को पूर्ण करते हुए केलाश पर श्री गजानन गडेश के रूप में अव्तार धारन किया है था धन्य है आप देवर्शी धन्य है आपने मेरे भ्राता के प्रकट होने का संकेत देकर मुझे धन्य कर दिया MILLर मुझे शीग्रही केलास जाने की आज्या दे मैं अपने अनुश्रीगने से मिलने और उन्हें देखने को व्याकूल हो रहा हूं आप मुझे आग्या दे गुरुवर आग्या दे कुमार कार्टि कि आपका इस प्रकार केलास जाना उचित नहीं होगा आप अपने आराध्य पिता शेव ताथा माता पार्वती के संकेत की प्रतिक्षा करें अपने अनुष से मिलने की आपकी भवना और उस्सुक ताकों में भलीबाती समझता हूँ किन्तु इस समय आपका प्रतिक्षा करना ही उचित है समय आने पर भग्वान शेव और माता पार्वती आपको क्यला शामांतरित करेंगे उस समय की प्रतिक्ष तक कुमार आपको धर धारन करना होगा ना रायन ना रायन अब जिए ओम नमाशिवाइव और नमाशिवाइव और यहार महादेव है यह आसुतोश उस उत्पाती मुशक के उत्पात से हमें मुक्ति प्रदान करें विश्वनद्स वह मुशक मायावी होने के साथ ही साथ शक्तिशाली है उसके सामने हमारे सारे प्रयास व्यर्च सिध हुए उस उत्पाती मुशक ने हमारे आश्रम को नस्ट व्रष्ट कर दिया है देव देविश्वर अपने भक्त की करुण पुकार सुने महेश्वर कि जागे भोले नात जागे हमारे संकट का अंत करे महादेव भगवान बोले नात जागे लाश्पती भगवान शिव शंकर की रिशी पराश्र देवी वत्सला हमें आपके संकट का ज्ञान है आश्रम की सुरक्षा और विवस्था के प्रति हम्त्रदेव सदाही उतरदाई है आश्रमों और रिश्यों की उर्जा से ही समाज में नयतिक धर्म के उत्पत्ती होती है महादेव हमें ज्यात है रिशिवर शापित होने के पश्चार मूशक बनाई ये प्राणी प्रतिशोद और प्रतिहिंसा के आवेज से भरकर इतना भयंकर उत्पाद मचा रहा है महादेव हमने अपने जीवन में कभी किसी प्राणी को कस्ट नहीं पहुंचाया है हम तो आश्रम में धार्मिक अनुष्ठान करते हुए अपने रिशी धर्म की रक्षा कर रहे हैं तो हमारे साथ प्रतिशोद और प्रतिहिंसा का यह तांडव क्यों प्रभू हे महादेव ऐस उत्पाती मूशक को छोड़ दिया है देवादीदेव हर प्राणी को अपने कर्मों का फल भुगतना परता है सत्य कहें यह हमारे किंदुश कर्मों का परणाम है धर्य धारण करें रिशीवर नियंता की लेखनी ने आपको और आपके आश्रम को निमित बना कर एक महान ली लीला रची है जिसका परिणाम शुब शुब ही होगा उस लीला के परिणाम के फलसुरू आपकी और आपके आश्रम की कीरती दिखदिगन तक फैल जाएगी देवादी देव वर्तमान के संकट को देखकर विचलित ना हो देवी वतसला जब आप हमारी शरण में आए हैं तो इस मूशक रूपी विपत्ति से आपको मुक्ति अवश्य मिलेगी एक दंत दयावंद कजानल श्री गणेश डिवर्शी नारत ने कहा है कि उस उत्पाती मूशक के उत्पात से केवल आप ही हमें मुक्ति का उपाय बता सकते हैं हमारी रक्षा करेश्री गणेश हम पर क्रिपा करेश्री गणेश हमारी रक्षा करेश्री गणेश हम पर क्रिपा करेश्री गणेश स्वामी क्या आपको ऐसा प्रतीत नहीं होता कि देवर्शी नारत को इस घटना का भली भाती ज्यान है और उन्होंने रिशी पराशर तथा देवी बत्सला को कैलाश आने के लिए प्रेरित किया देवी पार्वती चतुर नारत को इस घटना के पीछे चुपे रहस्य का पूर्ण ग्यान है और उन्हें ये भी ग्यात है कि श्री गणेश ही रिशी पराशर को इस उत्पाती मुशक से मुक्ति दिला सकते हैं पिताश्री आपकी दिव्यर उधारक शक्ती के सामने मैं एक तोच्य बालक हूँ कि तो किसी का दुख मुझसे देखा नहीं जाता जिशी पराशर और देवी वत्सला की करुण कुकार सुनकर मेरा हिर्दय बराया है पिताश्री आप ही इन्हें इस दुष्ट मुशक से शीग्र मुक्ति दिलाएं श्री गणेश नियंता जब किसी लीला को रश्ता है तो उसके पात्रों को पूर्वी निर्धारित कर देता है अर्थाथ पिताश्री पुत्र श्री गणेश जो कारे तुमारे लिए पूर्व कर सकते हैं जाउब पुत्र और उस उत्पाती मुशक से रिशिव पराशर को मुक्ति प्रदान करो स्वामी अभी हमारा पुत्र गणेश निरा बालक है उस उत्पाती अत्याचारी मुशक को दंड देने के लिए आपको स्वेंच आणा चाहिए देवी पार्वती यह कारे श्री गनेश के लिए पूर्व निर्धारित है श्री गनेशी इस कारे को पूर्ण करेंगे मुझे पूर्ण विश्वास है कि श्री गनेश अपनी चत्राई और शक्ति से इस कारे को पूर्ण करेंगे देवी पार्वती क्या तुम्हें श्री गनेश की चत्राई और शक्ति प जन्गत विशेष्टा है जाओ पुत्र गणेश हम दोनों का आशिरवाद तुम्हारे साथ है स्वामी कौन है ये मुशक और उसका रिशी पराशर तथा देवी बत्सला से क्या बैर है देवी पार्वती संसार में घटने वाली हर घटना का ग्यान आपको भले भादे रहता है फिर आप मुझसे क्यों पूछ रही है शमा करें स्वामी ये मेरे प्रश्न का उत्तर नहीं है देवी पार्वती रिशी पराशर के आश्रम में उत्पात मचाने वाला ये मुशक स्वर्ग लोग से शापित महान संगीतकार गंधर्व क्रोंच है हाँ देवी पार्वती ये हमारे सुपूत्र श्री गणेश का विशेश सेवक बनने के लिए इतना भेंकर उत्पात मचा रहा है किन्तु स्वामी देवी पार्वती अब आप अपनी जिग्यासा को विराम दे श्री गणेश के पराशर आश्रम से लोटते ही आपकी हर जिग करना चाहिए गुरुदेव और माता वत्सला की अनुपस्थिति का लाब उटा कर इस मूशक को यही समाप कर देना चाहिए तुम सत्त कह रहे हो मित्र यह मूशक हमारे भावी जीवन के लिए लच्चा का विशे बन जाएगा हर कोई हमें ताना देगा हमें गूशक को नहीं मार सके अब हमें विलम नहीं करना चाहिए यथा शिक्र इस दुष्ट को मार दना चाहिए उट्पेजी ठोकर हमें निनने दने से पहले इतना तो सोचना चाहिए गुरुदेव को इस बात का पता चलेगा करने जीव की हत्या किये तो हमें कभी शमा नहीं करेंगे गुरुदेव को पता तो तक चलेगा जब हम उन्हें बताएंगे हम तो इसे मारकर खने वन में फेक देंगे क्या तुम गुरुदेव को असत्य कहोगे रुड़म्यम्यम्य तो तुम पोटों डिल दाएंगे एड्वर्दर केikesई मदपया कि पना करदेशना देविक दूना साब यॉफएवर्दर अबनेकित लुक हम निदेन। भूशा की एक जलक देख ली अब वहां हमसे अधिक समय तक धूर नहीं रह सकता गणपत ये नमाहा अर्थ समर्थ ये इनसे जीवन यही है करता यही है कारण सारे जगत के भाग्य विधाता दुख हरता ये है सुख दाता जी गडिश्च, जी गडिश्च, जी गडिश्च...